टेलीविज़न के पॉपुलर शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा के पॉपुलर किरदार रोशन सिंह सोढी यानी Gurucharan Singh को गायब हुए छः दिन हो चुके हैं। उन्हें लेकर पिछले दिनों 26 अप्रैल को लापता होने की खबर ने सबको हैरान कर दिया। उनके पिता हरगीत सिंह ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है और किडनैपिंग का मामला दर्ज कर जांच चल रही है। इसी दौरान कुछ नई जानकारी में उनका आखिरी लोकेशन और एटीएम से कुछ पैसे निकाले जाने की बात सामने आई है। खबर ये भी मिली है कि एक्टर शादी करने वाले थे। एक्टर Gurucharan Singh की गायब होने के मामले की जांच पुलिस कर रही है। बताया गया है कि 22 अप्रैल को उन्हें दिल्ली एयरपोर्ट पर जाना था। दिल्ली से उन्हें मुंबई की फ्लाइट पकड़नी थी, लेकिन वो एयरपोर्ट की तरफ गए ही नहीं। CCTV फुटेज में एक्टर को दिल्ली के पालम समेत कई अन्य इलाकों पर पीठ पर बैग टांगे पैदल जाते देखा गया। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक गुरुचरण ने 24 अप्रैल को दिल्ली के पालम स्थित एटीएम से सात हजार रुपये निकाले थे, जो उनके घर से कुछ ही किलोमीटर दूर है। इसके बाद ही उनका फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, यानी कि 24 अप्रैल तक दिल्ली में मौजूद थे, फिर उनका मोबाइल बंद हो गया। यानी कि साफ है कि 24 तारीख को वो पालम स्थित अपने घर से तकरीबन दो से तीन किलोमीटर की दूर पर लोकेशन पर थे। पुलिस की जांच में जो बातें सामने आई हैं, उनमें बताया जा रहा है कि Gurucharan Singh शादी करने के लिए तैयारी कर रहे थे और वहीं दूसरी तरफ वो आर्थिक तंगी से भी गुजर रहे थे। अब इन सबके बीच उनका अचानक गायब होना कई सवाल खड़े कर रहा है। पुलिस के मुताबिक उनकी फ्लाइट का समय साढ़े आठ बजे था, लेकिन फ़ोन में आखिरी बार लोकेशन पालम का करीब सवा नौ बजे का है। Gurucharan Singh 2008 से 13 तक taarakmehtakaooltahchashmah शो के हिस्सा थे। इस शो को लेकर मेकर असित मोदी से जुड़े विवादों के कारण उन्होंने शो छोड़ दिया था। हालांकि उनकी पॉपुलैरिटी और लोगों की डिमांड की वजह से मेकर्स ने उन्हें शो में फिर बुलाया, लेकिन साल 2020 में उन्होंने फिर इस शो को छोड़ दिया। बताया जाता है कि दूसरी बार गुरुचरण ने दोबारा ये शो अपने पिता का ध्यान रखने के लिए छोड़ा था। कहते हैं कि पिता की सर्जरी हुई थी और उनके लिए वो अपना करियर छोड़कर घर आ गए थे। Gurucharan Singh के चाहने वाले और उनका परिवार लगातार उनकी सलामती की दुआ कर रहा है। अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, comment करिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए seriesonott को सब्सक्राइब कर लीजिए।